तो हड़ अलेक्टिकल माइन मेकर यूट्यूब चैनल ते स्वागत है सदी आज दी वीडियो दा ट्रोपिक है PS-PCL और PS-TCL विच लाइनमेन जा सहाई के लाइनमेन दी परती देली त्यारी वजों 500 MCQ और अलेक्टिकल कोईस्चन दी सीरी शुरू कीती है सदी आज दी वीडियो दा पहला कोईस्चन है Moving Coil यांतर जिनना पर्मनेंट मैगनेट इंस्ट्रूमेंट विच स्प्रिंग दा की कम होंदा है Option A है Controlling Torque लई Option B Coil नो Supply देन लई Option C उपरोकत दोनों यानिके A और B Option D है उपरोकत कोई भी नहीं Moving Coil इंस्ट्रूमेंट दे बारे जानिए इस तरह दे Moving Coil इंस्ट्रूमेंट है जिनना दे विच कोईल मूव कर दी है इस सिर्फ DC सप्लाई दे ले यासी यूज़ कर दे वाले इंस्ट्रूमेंट इस दे विच एस सप्रिंग दी गल किती है जड़ा सप्रिंग लिखे होया डाइग्राम चा नजरा रहा इते ए जड़ा सप्रिंग है ये दो कम कर दा सप्रिंग जड़ा कंट्रोलिंग टॉर्क वासते और दूसरा जड़ा है जड़ी करंट लीड लिखे होया इनों सप्लाई कोईल नों देन ले सो कोईल नों सप्लाई देन ले और दूसरा controlling torque दे लई ये spring use किते जान दिया ता एस instrument दे विचे दो कमने हिस दे controlling torque और coil नो supply देन लई ता इस दा जड़ा answer है C सही है वो प्रोकत दोनो Next है thermocouple विदी नालकेडी बिजली प्राप्त किती जा सकती है जड़ा thermocouple method है उस दे नालकेडी electricity प्राप्त होंदी है option A है स्थेर बिजली, option B AC बिजली, option C DC बिजली और option D है उप्रोकत कोई नहीं ता thermocouple methods दे बारे जान लेए दो वक वक जड़ियां metals ने उन्हानों जड़ा जोड़ा गया उन्हादा जड़ा joint है उसनों जड़ो heat दित्ती जान दिया गर्म कीता जान दा ता जड़े open सिरे है गया दोनों जड़े joint एक साइड है और जड़े open सिरे है इत्थे milli volt meter लगावां गयता है इत्थे सानों जड़ी है supply प्राप्त होएगी electricity प्राप्त होएगी ता जड़े ए electricity है यह सानों DC supply दे रूप बेच मिल दिया है ता इसदी जड़े option C है DC विजली यह इसदी सही है इस question दे next है dynamo type अते moving iron type जान तर दी वर्तों किस तरह दी supply ते किते जान दी है जड़े moving iron instrument है और dynamo type instrument है वो केड़ी supply ते वर्ते जान दे है option A सिर्फ DC supply, option B सिर्फ AC supply, option C AC अते DC दोनों supply और option D उपरोकत सारे ता जड़े dynamo type और moving iron type जड़े instrument है गया उनना दी वर्तों जड़े AC और DC दोनों तरह दी supply ते ये इस तरह दे instrument असी वर्त सकते है ता इस दी option C सही है next question है हेट दित्तियां विच्चों केड़े जान तर power on ते कम नहीं कर सकते जानि के supply on ते केड़े instrument नहीं असी वर्त सकते option A है watt meter अते tongue tester, option B power factor meter अते frequency meter, option C energy meter अते phase sequence meter और option D है मैगर अते oh meter, watt meter जड़ी circuit दी total load दी wattage मेजर कर लिए असी यूज़ कर दे है, tonk tester आया है जिसनों असी clamp on meter भी कहाद नहीं है जड़ा current, higher current नों असी मेजर कर सकते है without जड़ी wire जा cable नो ब्रेक कीतिया, ampere meter दी जगा ते इसनों यूज़ कर दे है option B दे विच power factor meter है, ये भी supply on ते ही पता चलेगा के ए सरकट दा जड़ा load आओ के इस तरह दा हैगा और power factor lead कर रहे है जा lag कर रहे है, एसे तरह frequency भी supply जड़ों on होएगी, वो दो ही frequency दा पता चलेगा energy meter भी जड़ों loads आड़ा on होएगा, energy consume होएगी ता energy meter सानों reading देगा एसे तरह phase sequence भी supply ते ही दसेगा, phase sequence RYB केड़ा हैगा और एसे तरह जड़ा D दे विच मैगर ते ओह मीटर है, मैगर जड़ी winding दी जा केबल दी insulation दी resistance मेजर कर ली यूज कर दे हैं और उहों meter जड़ी है, वो resistance find out कर ली ता यूज कर दे हैं, ता ये वाले जड़े 2 meter है, वो supply ते कम नहीं कर दे, ये supply off करके ही वर्तने चाहिँ दे है supply ते meter damage हो जान दे है, ता इस दा जड़ा answer है, जड़ा power on ते कम जड़े नहीं कर सकते, वो मैगर ते ओह मीटर है, ता इस दा answer D सही है next question है, watt meter किस परकारदा जंतर है, watt meter जिसनों सी power measure करन दे ले यूज कर दे हैं, ता उस दे बारे कुछ है किस type दा instrument हैगा option A है, indicating type, option B, recording type, option C, integrated type, और option D या उप्रोकत, कोई भी नहीं ता जड़ा watt meter हैगा, वो indicating type दा जड़ा instrument है, option इस दी A सही है integrated ओ instrument आ जान दे है, जड़े किसे circuit दी खप्तनों जा उस नोट कर दे है reading सानों proper मिल दी है, जिस तरह energy meter है, लेकिन उस दे विच सानों हर पालदा नहीं पता चलदा किस समय साड़े load दी, किन्नी consumption होई है गिया electricity दी, ता उसनों सी integrated type दा कैदने है, और recording type जड़े है गिया, ए सब स्टेशन जा जनरेटिंग स्टेशन दे उपर instrument लग दे है, जड़े के हर पल दी, हर सेकंड दी, हर समय दी, जड़ी load दी खप्तनों, नोट कर दे है, इक graph दे रूप दे विच, sheet दे विच, एस type दे meter तो स जड़ा पावर खप्त कर दे है, जड़े instrument है गेन चो पावर किना दी खप्त जड़ा हुन दी है, option A, moving iron type, option B, moving coil type, option C, hot wire type, और option D, उप्रोकत कोई भी नही, ता इस दे विच, जड़े जड़ा पावर खप्त हुन दी है, वो hot wire type दे जड़े instrument हा उत्थे हुन दी है, क्योंक जड़ा answer है, वो C सहिया hot wire type दे जड़े instrument है, वो जड़ा पावर consume कर दे है, as compared other जड़े type दे meter है गया है, next question है, synchronous motor दी speed किस तरह दी हुन दी है, option A है, लोड ते कट जान दी है, option B, प्रवरतन सील है, option C, लोड ते वद जान दी है, और option D, स्थेर रहन दी है, ता synchronous जड़ी motor ह Synchronous speed है, कि किस नों कहने है, कि जड़ी rotating magnetic field दी, जड़ा चुमकी खेतर कुम्दा है का stator दे अंदर, उस दी जड़ी speed है, उसनों ची Synchronous speed कह दचेंने हैं, ता जड़ी synchronous motor है, इस दी जड़ी testosterone행 स्पीड है, वो synchronous magnet पाज़ा कुम्दा होया magnet उस दे बरबर हुन दी है, ता इसे नाम ते ही synchronous motor इस ता नाम रखे जानदा है और इस दी जड़ी speed है गिया वो fix रहन दी है स्थेर रहन दी है ना ता load दे वदन ते ना कटन ते कट दी है और ना ही वदन ते वद दी है गिया ता ओदे विचे चेंज कुछ नहीं हो ता स्थेर रहन दी है गिया ता इस दी option D सही है next synchronous motor किस power factor ते चल दी है option A है lagging power factor option B leading power factor option C वो प्रोकत दोनों अते unity power factor option D केवल unit power factor तो जड़ी synchronous motor है गिया वो lagging power factor leading और unity तिन्नों ते कम कर दी है गिया इस करके इस दी option C सही है इस तरह दी motor तो over excite करके leading power factor और under excite करके इस तो lagging power factor दा कम लिया जान्दा ता इसनों सी synchronous capacitor दे ना आते भी जान्दे है next है induction motor हमेशा किस power factor ते चल दिया हन option A है leading power factor option B lagging power factor option C उप्रोकत दोनों अते unity power factor और option D है unity power factor ता जड़िया induction motor ने जिस तरह आसी करा दे विच चाहे हो single phase है जहां industry दे विच three phase induction motor यूज़ कर दे है गिया चाहे हो पानी दे लई असी ट्यूबल यूज़ कर दे है चाहे कोई आटा चक्की है जहां कोई होर चोटी industry है और करा दे विच जड़िया असी पानी दे लई motor यूज़ कर दे है जहां cooler है washing machine है table fan है ceiling fan है यह सारिया ही motor इंडक्शन category दे विच आ जान दिया ने next question है universal motor कि supply ते चल दी है option A केवल AC supply option B केवल DC supply option C AC अथे DC दोनों supply और option D है वो प्रोकत कोई भी नहीं option जानन तो पहला आसी जे universal motor बारे जानी है एस तरह दी motor universal आ जान दी है यह JMG mixer जड़िया सलाई मशीर दी motor है जहां drill है यह सारे हैं दे विच तरह दी motor आ जान दी है ता नाली आर में चर दी coil दे भी पोल चेंज हो जान दे है ता एस तरह दी जड़ी motor है दोनों supply ते वर्क कर दी है AC और DC इस दी option C सही है next question है stepper motor आ दे rotor किस तरह दे हुंदे है option A है squirrel case type option B wound किते हुंदे है option C किसे किसम दी winding नहीं हुंदी और option D उप्रोकत सारे ता जड़ी है stepper motor है इना दी वर्तो आसी जिस तरह printer ने जा फोटो स्टेट मिशीन है और किसे खास काम दे लई इना दी जड़ी चोन किती जान दी है इस तरह दी motor जित्थे आसी वर्त दे हैगी है जित्थे सानू step wise जड़ा control चाहिंदा हैगा और इस दे जड़े rotor है गया उस दे बारे पुच्छा एस तरह दी stepper motor है वो दी construction दिखाई गया ए वाला इस दा rotor है ता ए दे उपर permanent magnet लगे हुए है इस दे उपर किसे तरह दी कोई winding नहीं कीती हुंदी stepper motor दे जड़े इस तरह दे rotor हुंदी है ता इस दी जड़ी option है ओ C सही है किसे किसम दी winding नहीं हु option C centrifugal pump दी किसम और option D उपरोकत सारी ता जड़े submersible pump और jet pump है गया यह न दी जड़ी किसम है वो centrifugal pump दी किसम दी विच आन दीया ता option इस दी C सही है next question है split phase motor दा rotor किस तरह दे हुंदे हान option A किसे किसम दी winding नहीं हुंदी option B wound type दा हुंद है option C squirrel case type दा और option D उपरोकत कोई नहीं ता जड़े split phase motor है इस दी जड़ी construction दखाई गई है इस दी जड़े विच motor split phase motor motor stator और उस दी जड़ी circuit diagram दखाई गए यह winding दी इस दे विच रोटर है और जड़ा rotor हैगा वो squirrel case type दा हुंद है यह type दा दखाया गया ता इस तरह दी जड़ी motor है split phase motor है इस दा जड़ा rotor squirrel case type दा हुंद है ता इस दी option C सही है next question है तिन phase winding आ दी electrical displacement किन नहीं हुंद है थ्री phase दी जड़ी winding है वो आपस दे विच किस नहीं उदना दा angle हुंद है option A 90 degree option B 120 degree option C 180 degree और option D 270 degree ता जड़ा पूरा circle है जित्ते winding किती है स्टेटर दे अंदर वो 360 degree दा हुंद है तो उसनों जड़ो डिवाइड किता गया है थ्री phase winding दे लेई ता जड़ी electrical displacement है वो 120 degree हुंद है तो option इस दी B सही है एस question दी सो अमीब करते हैं तो अनू एस वीडियो तो बहुत सारी जानकरी मिली होवेगी वीडियो चंगी लगे ता इसनू लाइक शेर और कमेंट जुरूर करना है और जेड़े साती एस चैनल दे नवे ने ओस चैनल नू जुरूर सब्सक्राइब करना है तांके तो आड़े तक न समय वीडियो दा नोटिफिकेशन मेल दारवे और वीडियो नू लाइस तक वेखनले तांक यू वर्यमाच्च